Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी मॉर्निंग के नौ बजे का टाइम है और आज अर्ली मॉर्निंग ही मेरा आ गया था कोरियर। तो यहाँ पे कोरियर जब भी आता है ना, उसको रिसीव करके बस ये होता है जल्दी से ओपन करके एक बार देख ले, रहा नहीं जाता जब तक कि उसको देख ना ले। तो मैंने ना दो तीन चीज़ें ऑर्डर करी हुई थी, तो मैं वही देखना चाह रही थी कि बस क्या आ रखा है। तो मैंने ये पर्दे मंगा रखे हैं किचन पे, मुझे पर्दा लगवाना था अपना, क्योंकि मेरा ओपन किचन है। तो जैसे घर में कोई गेस्ट वगैरह आते हैं ना, तो डायरेक्ट मेरा किचन दिखता है कुकिंग वगैरह करते टाइम, तो अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा पर्दा हो तो अच्छा लगता है। तो किचन के लिए मैंने बस नेट का पर्दा मंगा रखा है और ये पर्दा इतना ज़्यादा अच्छा आ रखा है ना, इसकी क्वालिटी मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी आ रखी है। ये पर्दा मैंने मीशो से मंगा रखा है। कई बार कोई चीज़ें ख़राब आ जाती है, पर मेरा मतलब ज़्यादातर ना हर चीज़ अच्छी ही आई है अभी तक। और बस ये पर्दा मैंने दो पर्दे मंगा रखे थे, मैंने ना दो एक साथ ही नहीं मंगाए, पहले मैंने एक मंगाया था, फिर मुझे याद आया कि दो लगाने हैं, फिर मैंने दूसरा भी ऑर्डर करा था, बस वो भी आ ही जाएगा एक दो दिन में शायद। तो चलिए यहाँ पे मैंने अपना पर्दा देखा और उसको देख के मेरा बड़ा मन खुश हो गया था। उसके बाद जो है लग गए हैं अपने काम पे, सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ मैंने क्या ऑर्डर करा था। तो कुरियर वगैरह ओपन करने के बाद मशीन मैंने आज मॉर्निंग में ही उठते ही मशीन लगा दी थी, क्योंकि आजकल मॉर्निंग में ज़्यादा काम तो होता नहीं है, बस हस्बैंड को ऑफिस जाना होता है और मेरे हस्बैंड लंच वगैरह भी लेके नहीं जाते हैं, बस उनके लिए मुझे गर्मा गर्म नाश्ता बना के उनको भेज देना होता है ऑफिस। मशीन लगाई थी, मशीन लगा के एक स्लॉट मेरा कपड़ों का धुल चुका था, तो उनको रख दिया था ड्राई करने के लिए। उसके बाद जो है मैं उनको पानी से निकालूंगी। तो मेरा कपड़े धोने का तरीका यही है, जो लोग मुझे आ, हमेशा देखते हैं उनको पता ही है मैं कैसे कपड़े वॉश करती हूँ। बाकी इस तरीके से पानी की वेस्ट बिल्कुल नहीं होता पानी, तो बस इसी तरीके से मैं हमेशा कपड़े धोना पसंद करती हूँ। दूसरा स्लॉट लगा के आ गई थी कपड़ों का, और साथ में जो है कपड़े भी ऐसे होते हैं ना, हर कोई कपड़े आप मतलब एक साथ नहीं धो सकते हैं, अलग अलग कपड़े होते हैं सभी के। तो बस पहले मैं बच्चों के ही लगाती हूँ, उसके बाद जो है कुछ ऐसे होते हैं वुलन के, कुछ इनर्स वगैरह, तो हर चीज़ अलग अलग ही लगती है। जैसे हस्बैंड के ऑफिस के कपड़े हैं उनको किसी के साथ नहीं धो सकते, तो ऐसे ही होता है बस। तो चार से पाँच बार आराम से कपड़ों का स्लॉट मेरा लग जाता होगा, चार बार तो लग ही जाता होगा आराम से। कभी सॉक्स धोने हैं, कभी किचन का कोई क्लोथ हो गया, तो इस तरीके से ज़्यादा बार मशीन लगानी पड़ती है।
यहाँ पे आई थी अंदर तो मैंने जल्दी से अपना जो है ब्लैंकेट की भी तय नहीं करी थी। बच्चों की छुट्टियाँ हैं, बच्चों के हो रहे हैं मज़े, तो बस बच्चे मॉर्निंग के टाइम ना बेड छोड़ने को बिल्कुल तैयार नहीं होते हैं, जैसे तैसे उनको उठा रखा है। बच्चे अपना फ्रेश वगैरह हो रहे हैं तो यहाँ पे सोचा जल्दी से बेड भी मैं अपना झाड़ दूँ। आज मुझे अपनी बेडशीट भी चेंज करनी थी, जैसे कि आपको पता है घर में आने वाले हैं ढेर सारे मेहमान, तो मेहमानों के आने की तैयारियों में मैं लगी हुई हूँ। साथ में जो है थोड़ा थोड़ा करके अपना काम करते रहो ना तो एक ही दिन आप में बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता है। बेडशीट को बिछे हुए भी काफ़ी दिन हो गए थे तो सोचा उसको आज चेंज कर दिया जाए और बिछा दी है अपनी फेवरेट बेडशीट जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और जो मैंने ये मैट्रेस प्रोटेक्टर बिछा रखे हैं ना इसमें, इसकी वजह से ये बेडशीट बिल्कुल भी नहीं खिसकती है। आ, मतलब जैसे नहीं तो पहले जब मेरे पास ये मैट्रेस का मैंने नहीं मंगाया था ना तो तब मेरी बेडशीट बहुत ये वाली खिसक जाती थी, पर जब से मैंने मैट्रेस बिछा रखे हैं ना तब से मेरी बेडशीट बिल्कुल नहीं खिसकती है, बिल्कुल जैसे कि तैसे रहती है मॉर्निंग में भी। बेड वगैरह एक बार अगर आपका सेट हो जाता है ना तो लगता है कि आधे घर की क्लीनिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। बाकी झाड़ू पोछा करने में इतना टाइम नहीं लगता जितना कि सारी चीज़ों को उनके प्लेस पे रखने में लग जाता है। आज मुझे दोनों रूम की बेडशीट अपनी चेंज करनी है, क्योंकि अगर घर में कोई आएगा तो फिर ये है ना, घर में अगर गेस्ट आते हैं तो मेरे दोनों बेड तो यूज़ होंगे ही, तो इसलिए बस इसमें भी मैंने गर्म वाली बेडशीट बिछा दी है, क्योंकि नीचे से ना बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है, नहीं तो आजकल अगर गर्म वाली बेडशीट आप ना बिछाओ तो, तो दोनों में गर्म बेडशीट बिछा दी है मैंने। और मेरे पास ना एक कमेंट भी आया था कि दीदी आप ना सिंगल बेड के लिए सिंगल बेडशीट मंगा लो, तो मैं ना सिंगल बेडशीट जानबूझ के नहीं मंगाती हूँ, क्योंकि वो ना उनकी लेंथ इतनी छोटी सी होती है, मतलब एकदम फिट आते हैं वो, और अगर आप इधर उधर से दबाते हैं तो वो छोटी हो जाती है। तो इसका गद्दा भी ना थोड़ा सा, ये बेड का गद्दा थोड़ा सा बेड से बाहर आता है, मतलब इसका गद्दा थोड़ा सा बड़ा भी है, तो सिंगल बेडशीट इसमें फिट नहीं आ पाती है, तो मैं डबल बेड की ही बिछाती हूँ। तो बस चलिए बेड दोनों हो गए हैं सेट मेरे। और एक कमेंट भी आया था मेरे पास, मतलब उनका कमेंट ना बहुत बार आ चुका है मुझे एक ही कमेंट कि आपका ससुराल, सॉरी आपका मायका कहाँ है। तो आ, कल की वीडियो में भी उन्होंने कमेंट करा था कि आपने नहीं बताया कि आपका मायका कहाँ है। वैसे ये मैंने, उन्होंने मुझे दो तीन बार पूछ चुके हैं वो, पर मैं उनको रिप्लाई दे देती हूँ, शायद वो रिप्लाई मेरा पढ़ नहीं पाती हैं, पता नहीं क्या है, तो मैं बार बार रिप्लाई तो मैं सबका ही देती हूँ। तो मेरा मायका मेरा ससुराल दोनों ही कुमाऊँ में है, और कुमाऊँ से ही मतलब मेरा मायका ससुराल में बहुत ज़्यादा गैप, वैसे तो दूर ही है पर यहाँ के हिसाब से दूर है, हमारे पहाड़ के हिसाब से कोई दूर नहीं है, गाड़ी का ही रास्ता होता है वैसे आजकल हर जगह के लिए। तो गाड़ी से मतलब अगर हम जाते हैं तो एक डेढ़ घंटा लगता होगा, डेढ़ घंटा लग जाएगा आराम से।
इतनी दूरी पे मेरा मायका और ससुराल है और मायका ससुराल दोनों मेरा, मैं कुमाऊँ से ही हूँ तो मेरा मायका ससुराल भी कुमाऊँ में ही है। और मम्मी लोग मेरे नहीं रहते हैं गांव में, वो सभी लोग दिल्ली में रहते हैं, नोएडा में रहते हैं। और बस चलिए, उम्मीद करूँगी आपको ना अब मेरा मायका कहाँ है वो पता चल गया होगा। और ये देखिए grocery शॉपिंग करके आई थी कल, आपको पता है ढेर सारा सामान लेके आई थी। मेन मेन चीज़ें जितनी भी थी इसमें आ, मतलब आ, मसाले वगैरह सारे नहीं थे, जो जो मसाले ख़त्म थे उनको बस लेके आई हूँ मैं। बाकी और चीज़ें लेके आई थी जैसे नमकीन बिस्किट और साथ में रस जो कि अक्रिस को डेली चाहिए होते हैं, साथ में मैगी, क्योंकि मैगी घर में होना बहुत ज़रूरी है। बच्चे ना कभी भी बोल देते हैं मम्मा मैगी बनाओ, तो उनके लिए मैगी ज़रूरी हो जाती है, ख़ास करके तब जब उनकी छुट्टियाँ हो और आप लोग बोलते हो मैगी मत देना, पर बच्चे ना नहीं मानते हैं तो कभी कभार उनको देना ही पड़ता है। और कभी कभार मैगी खाना तो मुझे भी पसंद है, अपने लिए भी मैं बनाती हूँ, प्याज टमाटर वगैरह डाल के ना एकदम मसालेदार बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है मुझे भी। तो चलिए यहाँ पे जो है कुछ बाथरूम का सामान था मेरा, और यही मेरा मंथली grocery होता है, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें मैं नहीं लाती हूँ। तो आ, कल की वीडियो में कमेंट ये भी आया था कि दीदी आप ना मंथली grocery में कैसे हम पैसे सेव करें उस पर भी बताना। तो देखिए इतना ज़्यादा मैं कोई स्पेशलिस्ट तो हूँ नहीं कि मुझे इतना सेविंग का पता है, पर वही है मैं वही कोशिश करती हूँ कि जितना भी हो सके ना आपको ऐसी चीज़ें लेनी चाहिए जो कि आपकी ज़रूरत की हो। फिजूल खर्च करना थोड़ा सा हमें कम करना चाहिए, और जो चीज़ मेन मेन होती है देखिए वो चीज़ तो लेनी ही पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोल देंगे कि आपने भी फिजूल ले रखा है, पर मेरा फिजूल तो ऐसे कुछ भी नहीं है। पर कुछ लोग नेगेटिव ऐसे हैं ना कि उनको नेगेटिव कमेंट करे बिना चैन नहीं मिलता है, तो लोग कुछ भी आके लिख देते हैं। तो वही जो मेन मेन चीज़ें होती है, खास करके घर में छोटे बच्चे हैं तो बच्चों के लिए तो सारी चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं। चीनी भी बिल्कुल ख़त्म थी, जैसे कि आपको पता है मैं चीनी वाली चाय बिल्कुल नहीं पी रही हूँ, तो चीनी मेरी यूज़ होती नहीं है, तो मैं लेके आ गई थी। घर में अगर गेस्ट आएंगे तो चीनी भी ज़रूर से चाहिए, तो इसीलिए बस मैं चीनी भी लेके आई थी। अभी चीनी ना मैंने ख़रीदी नहीं थी, अभी चीनी वहाँ पे दुकान के हिसाब से ना चीनी का रेट वहाँ पे ज़्यादा था जहाँ से मैं सामान लाती हूँ। तो हस्बैंड ने बोला अभी चीनी रहने दो, चीनी वन के जी हमें मिल गई थी। सामान जैसे हम सामान लेते हैं ना स्मार्ट बाज़ार वगैरह से, तो उसमें मुझे वन के जी आटा और वन के जी चीनी जो है फ्री में मिल जाती है, मतलब फ्री क्या नौ रुपये किलो के हिसाब से आपको वो मिल जाती है, तो उतने से तब तक फ़िलहाल हो जाएगा। बाकी यहाँ पे देखिए मैंने राइस भी ले ही लिए थे टेन के जी का राइस। अभी मैं इसमें फिल नहीं करूँगी, ऐसे ही रख दूँगी, क्योंकि जो पुराने चावल है पहले हम उनको एक बार खा लेंगे। आज तो मैं नए वाले ही बनाऊँगी, मुझे चेक करना है कैसे चावल आए हैं, अच्छे हैं कि नहीं हैं। बाकी आ, इनको ऑर्गेनाइज़ कर देते हैं। और जब भी मैं अपना सामान ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, सबसे पहले एक बार मैं जो जो कंटेनर में मैं सामान रखती हूँ उनको चेक कर लेती हूँ कि किसी में आधा मसाला वगैरह तो नहीं बचा है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, हमारे मसाले आधे आधे पैकेट में बचे होते हैं और वो वैसे ही रह जाते हैं, हम न्यू ओपन कर देते हैं। तो जब भी मैं अपनी grocery शॉपिंग को ऑर्गेनाइज़ करती हूँ तो हमेशा मैं एक बार चेक ज़रूर कर लेती हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि पुरानी हैं, पहले उनको यूज़ कर लिया जाए, उसके बाद न्यू पैकेट वगैरह हम ओपन करेंगे। तो ये सारी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं वैसे, पर इनको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। नहीं तो अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हैं तो फिर घर में एक छोटे छोटे से जो कीड़ा आते हैं ना, चावल में होते हैं वो वो होने लग जाते हैं। तो इसलिए हर चीज़ का ध्यान देना ज़रूरी होता है। तो चलिए grocery वगैरह मैंने अपनी सारी ऑर्गेनाइज़ कर दी थी और बाकी वॉशरूम का सामान बिट्टू को दे दिया था कि बेटा आप रख दो, उसने रख दिया था। और बस जो है अब आ गई थी छत पे, कपड़े धोए थे ढेर सारे, तो उनको भी सुखा देते हैं। मैंने अपने किचन के और और बाथरूम का भी था एक ये पायदान जो होते हैं वो भी वॉश करे थे, तो उनको भी मैंने बहुत अच्छे से धो लिया था। इनको भी ना धोना ही पड़ता है, मतलब महीने में दो बार मैं इनको धो ही देती हूँ। किचन का तो खैर ज़्यादा धुलता है मेरा, क्योंकि उसका कलर भी ऐसा है तो वो जल्दी गंदा हो जाता है। किचन वाला तो मुझे हफ्ते भर में एक बार धोना ही पड़ता है, हफ्ते में ना भी धो तो दो हफ्ते में एक बार आराम से धुल जाता है। छत में आई थी, धूप इतनी अच्छी थी और साथ में हवा इतनी ज़्यादा तेज़ थी ना कि मतलब आप देख सकते हैं मेरे कपड़े ऐसे उड़ रहे थे और मेरी चिमटी ना बिल्कुल सारी ख़त्म हो गई है। बच्चे इधर उधर फेंक देते हैं तो चिमटियाँ थी भी नहीं ज़्यादा, तो मैंने ग्रिल वगैरह में कपड़े नहीं डाले, नीचे गिर जाएंगे तो फिर ढूंढने में बड़ी आफत आएगी। तो बस वो था कि छत में किसी ने कपड़े भी सुखाए नहीं थे, तो हवा से भी ना कपड़े बड़ी जल्दी सूख जाते हैं, क्योंकि मशीन में ड्राई करे हुए होते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब थोड़ा देर छत पर आई हूँ ना तो थोड़ा देर मैं भी धूप सेक लूँगी, क्योंकि ये मौका मुझे बहुत कम मिलता है धूप सेकने का। घर के काम ही इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि छत पर आने का टाइम ही नहीं मिल पाता। और बालकनी में तो फिर एक बजे के बाद हमारी धूप चली जाती है। छत में आ गई तो आ गए, नहीं तो फिर ऐसे ही बैठे रहो। तो लंच वगैरह मैंने बना दिया था ताकि मैं छत में जाऊं तो मुझे लंच का कोई टेंशन ना रहे। और बच्चे भी छत में ही आ गए थे मेरे साथ, बच्चे अपना खेल रहे हैं, बाकी सारे कपड़े सुखा दिए हैं। और देखिए कपड़ों का कितना ढेर लग गया है, जितने तार हैं ना सारे कपड़े मेरे ही हैं यहाँ पे। बच्चों के कपड़े थोड़ा ज़्यादा हो जाते हैं, हमारे तो इतने नहीं होते, ज़्यादातर कपड़े सारे इसमें बच्चों के ही थे। और चलिए कपड़े सारे सूख गए हैं, अब जो है बालों में कंघी कर लेती हूँ। और इस तरीके से खिली खिली सी धूप रहती है ना जब, तो बड़ा मज़ा आता है धूप सेकने का। पर वही था, हवा भी काफ़ी तेज़ थी तो इतना जो है धूप लग नहीं रही थी। तो कंघी वगैरह छत में लेके आ गई थी, सोचा अपने बालों में कंघी भी कर लूँ मैं, क्योंकि कंघी का ऐसा हो जाए ना, कभी कर ली तो कर ली, नहीं तो कभी कभार तो ऐसा होता है पूरा दिन चला जाता है, मैं अपने बालों में कंघी ही नहीं कर पाती हूँ। बाल मेरे जोड़ा बांधा बस वैसे रह जाते हैं।
अगर आप बाल वगैरह कंघी नहीं करते ना टाइम टाइम पे तो आपको हेयर फॉल का प्रॉब्लम भी होता है। तो चलिए आज मौका मिल गया था, जल्दी से अपने बालों में कंघी कर लेते हैं। पूरा दिन कल भी मैंने कंघी नहीं करी थी शायद, जहाँ तक मुझे याद है आज मैंने कंघी कर ली है। और बस आ, कल मैंने करी होगी तो एक बार ही करी होगी, मुझे इतने अच्छे से याद तो नहीं है। तो कंघी कर ली है बालों में, अब जो है बांध लेते हैं वही अपना अगेन जूड़ा, जिसके बिना कि मुझे चैन नहीं आता। बिना जूड़े के खुले बालों में ना मुझे बड़ी प्रॉब्लम होती है।
मेरे एक सब्सक्राइबर है जो मुझे बोल रही थी कि दीदी अपना विंटर हेयर केयर रूटीन हमारे साथ शेयर करिए। तो मेरा विंटर हेयर केयर कोई ऐसा ख़ास है नहीं कि मैं आपके साथ शूट शेयर करूं। नॉर्मली रहता है मेरा, बस ऑयलिंग वगैरह आपको ज़्यादा करनी होती है और बाकी इन्हीं चीज़ों का ध्यान देना होता है। बाकी मेरा कोई ऐसा सीक्रेट इतना कुछ होता नहीं है कि मैं आप सबके साथ शेयर करूं। ऑयल बनाना था, ऑयल बनाने के लिए जिस ऑयल से मुझे ऑयल बनाना था वो मुझे मिल ही नहीं रहा है, बस उसी चक्कर में मैं ऑयल भी नहीं बना पाई। ऑयल बनानी थी पर देखते हैं ना कब तक बनेगा। फ़िलहाल मुझे नहीं लग रहा कि अभी बन पाएगा क्योंकि टाइम नहीं मिल पा रहा है मुझे बिल्कुल भी, और जो ऑयल मुझे बनाना है वो ऑयल मुझे मिल भी नहीं रहा था। तो चलिए फ़िलहाल जो है बाल वगैरह मैंने अपने बांध लिए हैं। उसके बाद मैं ऑरेंज लेके आई थी छत पे। इस तरीके से धूप में बैठ के ऑरेंज खाने का ना अपना अलग ही मज़ा होता है। ऑरेंज खाऊंगी थोड़ी देर, बच्चे भी अपना खेलने में लगे हुए हैं। फिर चलते हैं नीचे। नीचे तो अभी से नहीं जाऊंगी, थोड़ा देर जो है धूप सेकते हैं। नीचे अभी मेरा कोई काम था नहीं। फिलहाल जो है इसी के साथ ही अपनी आज की वीडियो को यहीं पे एंड करूंगी। उम्मीद करूंगी आप सभी को मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye bye and take care.